अगर हम लोग बात करते हैं पुराने लेक्चर की तो वहाँ पे हमने काफी अत्ता की इसारी चीज़े सीख ली थी हमने देखा था कि कैसे बीच कर बनता है साथ ही साथ हमने पर्मेबिल्टी की ओपर बीच्पर देखके समझ गया कि भी यह पर्मेबिल्टी क्या होती है मान के चलते हैं कि आप मेरे lecture से काफी inspire हो गए लेकिन आपने कहा कि यार सर जो कह रहे हैं वो तो हो गई theoretical बात यानि किताब में लिख हुई मैं चाहता हूँ कि एक खुद से draw करके देखूं क्या बी-एच कर्व सही में ऐसा आएगा तो आप market गए market से आपने एक नया बिल्कुल ताजा ferromagnetic metal खरीदा और आपने उसका बी-एच कर्व बनानी कोशिश करी ठीक है आप जब उसका बी-एच कर्व बनानी कोशिश करेंगे तो थोड़ी देर तक ये कर्व आपको ऐसा ही दिखेगा यानि कि initial stages में आप जैसे जैसे intensity बढ़ाएंगे वैसे वैसे flux density बढ़ती चली जाएगी एक particular point के बाद देन उसके बाद आप क्या करेंगे intensity को थोड़ा सा और बढ़ाएंगे तो आप जब intensity को थोड़ा सा इससे क्या होता है इससे यह होता है कि यह बहुत तेजी से इनके अंतर जो flux density डवलप होती ही वह काफी तेज होती है small intensity अपलाए करने पर काफी ज़्यादा density हम डवलप कर सकते हैं यह बाते हमने पुराने लेक्चर हम सीख चुके हैं तो हम क्या करेंगे हमने intensity बढ़ाई यानि कि h1 से h2 पे गए तो हम देखेंगे flux density भी हमारी बढ़ती चली जाएगी अब क्या होगा अब हम value intensity की और बढ़ जाएंगे और density बढ़ती चली जाएगी यह होना चाहिए जो हमने बुक में पढ़ा है अब तक ठीक लेक्शल में क्या होता है एक्शल में कर्व यहां पर जाके कुछ इस तरीके का फ्लैट हो जाता है और इसको हम कहते हैं saturation ठीक तो यानि कि हमने क्या देखा कि जो कर्व हम उल्टा यानि कि हमने h2 तक तो सब कुछ सही था लेकिन जैसे हम h2 को पार करते हैं यानि कि certain critical value को पार करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारा जो कर्व है वो फ्लैट हो जाएगा यानि कि जैसे जैसे तुम intensity बढ़ा होगे external field apply करोगे पर तुम देखो कि कुछ हो नहीं रहा है जो होना था वो हो चुका है and this phenomenon is known as saturation तो आज इस lecture के अंदर मेरा नाम प्राण जले और आज हम लोग चर्चा करेंगे saturation of BH curve के बारे में यानि कि BH curve कैसे saturate हो जाता है BH curve क्या होता है यह हमने शुरुवात में देखा था यहीं पर हम लोग एक परिमिल्टी के नाम पे अटक ग अगर हम saturation की बात करते हैं तो concept of saturation क्या कहता है saturation यह कहता है कि इसके अंदर intensity कितनी भी बढ़ाओ पर flux density constant रहेगी यानि कि यह एक ऐसी इस्तिती है जिसके अंदर हम कितनी भी intensity of externally applied field यानि कि बाहर से आप कितना भी motivation दे दो बच्चा जितना पढ़ना है उतना ही पढ़ेगा य बिल्कुल अगर उस compare उस इस्तिती से compare करें तो आप कितना भी अच्छा उसे complaint पिला लो complaint पिला लो या बॉर्ण वीटा पिला लो कुछ भी कर लो एक limit के बाद उसकी जितनी नंबर आरे हैं यानिकि उसकी जितनी mental state है वो जाके constant हो जाएगी वो Einstein नहीं बन जाएगा मतलब आप अगर कितना भी उसे अगर वो दो गंटे पढ़ रहा है तो certain number आ रहे हैं इसका मतलब यह नहीं कि अगर आप उसे 24 गंटे पढ़ा दोगे उसके number बढ़ जाएंगे वो एक particular point पे जाके saturate हो जाएंगे तो बिल्कुल ऐसा ही BH curve के साथ होता है या ferromagnetic material के साथ भी same काम हो होता है और इस state को हम लोग कहते है saturation रीजन रीजन एक बहुत ही सिंपल सा रीजन है कि भाया जितने भी magnetic materials हैं जो इस धरती पे हैं उन सब के अंदर finite number of dipoles हैं और अगर हमने एक बार सारे dipoles भाया अलाइंग हो गया तो फिर कुछ बचा नहीं यानि कि देखो intensity करती क्या है य जैसे हम इस पर external field लगाएंगे तो यह domain होना शुरू हो जाएंगे अब क्या होगा जैसे जैसे तुम h को बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे ज्यादा number of domains यानि कि more number more number of domains आपको अलाइंग होते हो दिखेंगे लेकिन एक समय आएगा कि जब जितने मान के चलते हैं इस फैरो मगनेटिक मेटेल के अंदर दस domain थे अब वो 10 के 10 अलाइंग हो चुके हैं तो बी जो होगा वो fix हो जाएगा यानि कि अब density fix हो जाएगी अब तुम अगर further intensity apply करोगे तुम दु करूंगा डाटूंगा उन्हें influence करूंगा तो एक समय आएगा 10 के 10 बच्चे वो मेरी तरफ देखना शुरू हो चुके हैं अब कितना भी अच्छा पढ़ा लूं कितना भी तेज पढ़ा लूं कितने भी रुपए offer कर दूं मैं 10 से ज़्यादा बच्चों को अपनी तरफ अ known as saturation समझ मां गया होगा तो saturation एक characteristic है जो mainly ferromagnetic metal में पाया जाता है यह आपको याद रखना पड़ेगा यानि कि अगर saturation की जब भी हम बात करेंगे saturation की जब भी बात करेंगे तो यह ferromagnetic में पाया जाता है क्योंकि देखो एक बड़ा important reason है यार पैरा-magnetic की अगर हम बात करते है पैरा-magnetic तो आपको याद होगा पैरा-magnetic में saturation जैसा तो कुछ होता ही नहीं है क्योंकि उसके अंदर तो बहुत हाई intensity अपलाय करोगे तो ज क्लियर हो गया तो saturation जो concept है वो basically ferromagnetic metal के अंदर ही exist करता है तो यह ध्यान रखना बहुत बार exam से पूछा जा चुगा यह बहुत ही basic question है एक number का saturation की जो problem है या saturation जो एक concept है वो कहां exist करता है तो आप बहुत easily answer कर दोगे कि यह जो है ferromagnetic material के अंदर exist करता है पैरा और डाया में यह ऐसा कोई भी यह इस तरीक है कि कोई भी इस्तिति पाई नहीं जाती है नो अब समझ लेते हैं जो मैंने आपको समझाया उसको ज़रा picture से सम अलाई नहीं करी है एक एक चीज़ दियान समझ लो यहाँ पर एक यह जो मैंने सर्किल बनाया डिसे और डॉमें की तरीट करो क्योंकि छोटा सा डायराम बनाना तो मैंने इसको बहुत जाद़ कॉंप्लिकेट नहीं करा है तो यह जो एक चोटा सा मैंने एरिया बनाया यह बन वन हो गया यह डोमें टू हो गया इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं अब क्या है सारी डोमेंज जोंगी और रेंडम अलाइंग होंगी नेट फ्लक्स जीरो तो एक एक बड़ा देंसिटी देखने को मिलेगी यानिकी जड़ा सा एच बढ़ाया यहां पर देख सकते ह हो भाई हमने क्या करा थोड़ा सा यानिकि इतना सा एच बढ़ाया लेकिन बी देखो कितना ज्यादा बढ़ गया अब यह क्यों हो रहा है यह होता है ड्यूटू हम अगर बात कर लेते हैं रिलेटिव पर्मेंबिल्टी के बारे में तो याद होगा जो फैरो मगनेटिक की ह होना एजनी हम लोग फ्लक्स लाइन सेट अप कर सकते हैं फैरो मगनेटिक में तो जब इतना एजली कर सकते हो तो बीक्वल टू म्यू है यहां पर म्यू की वैल्यू एब्सलूट पर्मिल्टी की बात हो रही है तो एबसलूट को अगर करना है तो म्यू अर इंटू म्यू नो दो लाग को मल्टिप्लाई करोगे मू नॉट से ठीक है तो यह हो गया 2 lakhs into मू नॉट अब इसको जब solve करोगे तो certain value निकल गाएगी काफी ज़्यादा high आएगी compared to the year तो ऐसे case में क्या होगा छोटी सी intensity लगाने पर बहुत ही high density हमें देखने को मिलेगी so this is the overall maths भापस से physics पर आते हैं तो भाई हमने क्या करा है h1 apply करा है और हमें b1 नाम की इतनी ज़्यादा density मिल गई now हमने क्या करा है अब यह क्या दिखा रहा है इसको ज़रा picture में समझ लेते हैं तो जैसे ही आपने h1 intensity apply करी तो क्या होगा जो blue color के देख रहे हैं डोमेंस जो blue color से मैंने रिप्रेजेंट करी है यह वो domains होंगी जो अपने आपको align कर चुकी है जैसे हमने इनको h intensity की हमने जैसी इसक्यों पर field apply करी so this is the pictorial representation ठीक है तो हमने h1 apply करा तो हमें b1 flux density देखने को मिल गई now यह जो b1 density है वो because of these domains ठीक है यह वो domains हो गई है जो h1 apply करने पर हमारी क्या होगी अलाइंग हो गई है al i कर लो यार फोड़ा सा English का ध्यान रखना तो align हो गई है clear हो गए आपर यानि कि यह वो domains है जो align हो गई है यह और यहां पर हमें क्या होगा बीटू इंटेंसिटी देखने को मिलेगी यानि अब मैंने क्या करा है पूरी तगड़ी जितनी भी डेंसिटी हम apply बना सकते थे हमने सब बना दी with the help of h2 ठीक तो अब हमने क्या करा यानि कि यह जो domain जैसी हमने h2 apply करा तो अब देख सकते हो h2 apply करने पर जितने के जितने dipole domains थे dipole magnetic dipole movement के जो domains थे उस सारे के सारे domains जो होंगे ferromagnetic metal के वो सब के सब align हो गए है तो यानि कि अब हमने तगड़ी वाली यानि कि अब हमने principle को बुला लिया है जैसी हमारे क्लास में आएंगे तो सारे बच्चे एक तरफ उनकी तरफ देखेंगे यानि कि कुछ खतरनाक चीज होने वाली है तो हमने क्या करा जैसी हमने intensity apply करी तगड़ी वाली intensity एक्दम ताकतवर तो वहां पर क्या हुआ सारे के सारे डॉमेंज जो थे वह एक तरफ देखने लग गए और ऐसे में जो हमें intensity अब यह स्टेज आ गई अब हम क्या करेंगे अब भी संतुष नहीं अब हम क्या करेंगे हम एक intensity का लेवल और बढ़ाएंगे हम हम वह तुमने वी सी को भी बुला लिए तुमने का वी सी सर को भी बुला लेते हैं वाइस चैंसलर क्लास में देखते हैं अब कैसे कोई और इस्टूडेंट क्या पता कुछ अलाइंग हो जाए तो भाईया तुम्हें इतनी सी बात समझ माहा जानी चाहिए कि जब 10 स्टूडे हो रखे थे तो अब कोई बचा नहीं जिसको हम औरियंट कर सकते हैं तो ऐसे केस में एच त्री अप्लाइ करने पर फ्लक्स डेंसिटी आपको बीटू ही देखने को मिलेगी समझ में आरी बात है तो देखो एच को हमने एच वन करा तो बीटू पर सेचुरेट हो गया यानि समझ में आ रही है तो अब तुम एच फोर एच फाइक कितना भी बढ़ा लो यह कर्व ऐसे ही फ्लेट रह जाएगा और इस स्टेज को हम लोग कहेंगे मैंगनेटिक सेचुरेशन तो आयोब समझ में आ गया होगा यह बात मैंने पीछे भी समझाई थी पर पिक्चर का सहार मिल गया है तो अब मुझे लगता है किनारा आपको मिल गया होगा कैसे आपको समझ में आ गया होगा यह बहुत है और बहुत आसान है बहुत एसली समझ सकते हैं आज इस लेक्चर को देखने के बाद ना तुम्हें ऐसी दुनिया दिखाऊंगा मैं से जो अफेक्ट हुई ह और क्या-क्या चीज़ें आस-पास तुम्हारे सराउंडिंग में तुम्हें सेचुरेशन की वज़े से देखनी पड़ती हैं जहिलनी पड़ती हैं वो सब चीज़े तुम्हें पता चलेगी इस लेक्चर को बस देखते रहना तो बेसिक अंडेस्टेंड समझ में आगए कि नया देखते हैं किया है इसको जो रसमझते हैं तो मानके चलते हैं अगर कोई फैरो मैंगनिटिक मार्केट से मखरीद के लाएं अब इस फैरो मैंगनिटिक की जो ऑकात है वो चार लाइन की यानि कि के इसका क्या मतलब हुआ कि चार लाइने अगर हम इने इसके अंदर डवलब कर दी तो फिर जितने भी डाइपोल्स होंगे वो सबके सब हो जाएंगे सब्सक्राइब अगी अगर आपसे पूचा जाए तो आप यह कहां से पता करोगें कि फिर्व फिरुअगनेटिक差不多 है तो अगर मान के चलते हैं कोई ferromagnetic metal है और उसकी आउकात जो है वो चार लाइनों की है यानि कि चार लाइने अगर flux की बना दी तो वो dipole जो होगा वो उसके जितने भी dipole से हैं सबकी सब align हो जाएंगे अब देखते हैं कैसा होता है तो भाई हमने इसके उपर winding कर दी electromagnetic बनाने कोशिश कर रहे हैं ferromagnetic metal को अब देखो जैसे मैं हर बार आपको याद होगा मैं intensity h की बात करता हूं हम लोग हर बार कहते हैं इंटेंसिटी एक्स्टरनल या प्लाइट फिल्ट जनरली होता क्या है ना कि h भाहर से external magnetic film नहीं लगाते हैं यह h जो आता है वो आता है आपके current की मदद से यानि कि जब हम किसी electromagnetic को magnetize करने ही कोशिश करते हैं तो वहाँ पे intensity नाम की चीज आती है ठीक है समझ मारी बात ही है कितनी समझ मारी होगी तो होता है number of turns into current यह जो तुमारा होता है यही एक तरीके के intensity की तरह वर्क करता है इसका formula अगर नहीं आता है तो comment section mention करना इसके लिए मैं आपको separate video में समझाऊँगा इसके formula सारे वहाँ पर बताऊँगा अभी तक इतना समझने के लिए एक बात समझ लो एक चीज बहुत basic सी कि जो intensity होती हो basically हम लोग जो field apply करते है current apply करते हैं कितने turns इस पर depend करती है ठीक है तो अब जड़रा देखते हैं तो मान के चलते हैं हमने क्या करा current को बढ़ाया तो जैसी आप current को बढ़ाएंगे तो इसके अंदर एक flux line setup हो जाएंगी तो मान के चलते हैं जैसी आपने थोड़ा सा current दिया तो दो flux line setup हो गयी इसके अंदर ठीक है यह बहुत अच्छा लगा मजा आ गया एकदम फिर हमने क्या करेंट को थोड़ा सा और बढ़ा के देखा तो जैसी हमने current को थोड़ा सा और बढ़ाया तो अब क्या हुआ current बढ़ाने का मतलब intensity बढ़ा रहे हैं ultimately बात इतनी है इसको आपको ध्यान से समझ लेना ठीक है तो current बढ़ाने का मतलब है intensity apply कर रहे हैं वैसे यह बात बहुत obvious ही है हम electromagnet जब बनाएंगे तो intensity हम भार के north-south ना देखे हम current की मदद से दे रहे हैं तो हमने क्या करा current को थोड़ा सौर बढ़ाया जैसी हम थोड़ा सौर बढ़ा होगे तो हम देखेंगे कि 4 लाइने setup होगे अब बढ़ा interesting सा case है हमने क्या करा हमने एक winding कर दी थी electro ferromagnetic material मार्केट से खरीद के लाए जिसकी आउकाट चार लाइन होगी थी और उसके उपर हमने क्या करा electromagnetic winding कर दी अब जैसे ही वह winding पर हम उसको energize करेंगे तो flux line setup होगी अब क्या होगा चार की चार लाइने पिक्चर में आ गई यानिकि अब यह material की आउकाट complete हो चुकी आउकाट के बाहर की च there will be no effect ठीक है कोई भी effect देखने को नहीं मिलेगा फिर तुम और current को बढ़ाओ कि तुम देखो कि अब भी चार लाइने निकल रहे हैं आप और current को बढ़ाओ कि अब भी देखो कि वह चार ही लाइने पिक्चर से बाहर आ रहे हैं so this is the saturation in practical world यानि कि देखो क्या होता है saturation का का हमने करवर बहुत सीख लेते हैं पर actual में saturation क्या होता है वह बहुत लोगों नहीं बता होता हम लोग यह मान के चलते हैं कि हाँ saturation पूछेंगे तो बिच कर बनाया हैंगे number पूरे मिल जाएंगे number पूरे मिल जाएंगे पर यह knowledge तो नहीं है कि saturation हो कैसे रहा है so this is the effect of saturation यानि कि practical word के अगर बात करें तो intensity तुम कितनी भी apply करते चले जाओगे लेकिन क्या होगा net effect पूछोगे तो जितनी lines एक बार बन गहीं जैसे चार हो गया तो चार लाइन एक बार बन गहीं तो हम गाएंगे अब मैट्रेल हो गया saturate हमारा अब तुम कितनी भी current apply करते चले जाओगे number of magniflux lines हमारी fix रहेंगी यानि कि density fix हो गई 9 fix हो गई पर unit area जैसे कि अगर example की बात करें तो यह जो फेर माइनिटे खरीद के लाए थे इसका कुछ area था ए ठीक है और number of lines यह भी fix हो गई 5 तो यानि कि density fix हो गई clear हो रहा है so this is the meaning of practical meaning of saturation of a BH कर clear हो गए यहाँ पर आयूब समझ म बात कर रहे हैं वो basically हम लोग किसके थूरूद दे रहे हैं with the help of current current की मदद से number of turns की मदद से हम इसको control कर रहे हैं आगे चलते हैं आयोब इसमें कोई doubt नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके कि आप कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए अगर है तो comment section बता सकते हो यार उसको मैं answer कर रखनी होगी clear हो गया यहां पर तो इसलिए मैंने यहां पर intensity apply जो करी है वो विद्धर क्योंकि जब भी आप intensity with the help of अगर हम किसी magnet की थो कर रहे हैं तो हम बात करेंगे h की लेकिन अगर आप intensity को apply कर रहे हैं एक्स्टरनली field apply कर रहे हैं with the help of current यानि कि electromagnet में हैं अगर हम किसी करेंगे intensity externally magnetize करने के लिए तो वहां पर intensity की जो value होगी वो govern कौन करेगा वो depend करेगी number of tons यानि कि एक दो तीन into कितना current इसके अंदर flow करा रहे हो so this is the simple concept basic concept है ठीक के अंदर हम लोग बात करेंगे कि किस तरीके से bh curve के application क्या है यार जो तुमने अभी तक पढ़ा ये तुमारा ये theoretical portion था now मैं अगले lecture के अंदर बहुत important lecture होगा वहां पर हम बात करेंगे बड़ी important DC machine और transformer के बारे हम बात करेंगे और देखेंगे कि यह जो bh curve आया यह जो property है यह जो state saturation की वो कैसे DC machine और transformer की performance को affect करती है उनके size को affect करती है और किस तरीके से armature reaction का एक राज जानेंगे एक ऐसा perspective जानेंगे DC machine में जो आपने कभी नहीं सोचा होगा या सोचा होगा तो generally बहुत rare लोग होंगे जिन्होंने इस चीज़ को इस तरीके से पढ़ाया होगा तो generally हम लोग जो armature reaction पढ़ते हैं उपर उपर से पढ़ते हैं तो इस lecture के अंदर यानि जो upcoming lecture होगा वहाँ पर आपको एक नया perspective देखने को मिलेगा armature reaction का मेरी आप से request है कि अगर आपने armature reaction DC machine नहीं देखा है तो यहाँ पर series मैंने अल्रडी upload की हुई है चाहे वो DC machine हो या फिर synchronous हो दोनों का armature reaction cover किया हुआ है तो आप DC machine का armature reaction एक बार देख सकते हैं कैसे BH curve ने affect करा transformer को और DC machine को आपना अपना कीमती समय दिया उसके धन्यवाद अगर आपको मेरी efforts अच्छे लगते हैं तो lecture को like कर सकते हैं लोग के साथ share करें ताकि जिनको जरूरत है वहाँ तक हम पहुँच सकें